आइए तुलसी तपोवन यूट्यूब चैनल में आप सभी भक्तों का बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम चर्चा कर रहे हैं, यदि घर पर मृत्यु सूतक लगा हुआ है तो मृत्यु सूतक में कौन-कौन से काम वर्जित हैं, यानी मृत्यु सूचक में भूल करके भी ये काम ना करें, उसके बारे में कुछ जानकारी दी जा रही है। आइए गरुड़ पुराण में इसके लिए बहुत अच्छा वर्णन है, जिसमें लिखा है कि आशीर्वाद देव पूजाम प्रत्युत्थान विबंधनम पर्यंके शयनम स्पर्शम न कुर्यात मृत सूतके। यानी इस श्लोक का अर्थ है, मृत्यु सूतक के समय पर दरवाजे पर लोग बैठने के लिए आते हैं, बैठक होती है, शुभ दिनों में आते हैं लोग बैठने के लिए, तो उसमें कुछ चीजें वर्जित हैं। वो ये है कि जैसे कोई आ रहा है, चाहे कितना भी बड़ा आदमी है, तो भी स्थान छोड़कर उसके स्वागत के लिए आगे नहीं चलना है, वो व्यक्ति अपने आप चल करके आएगा। इस बात का ध्यान रखें। उसको बैठने के लिए कुर्सी नहीं, उसके बैठने के लिए चारपाई नहीं, जमीन में ही बिछायत कीजिएगा, ऐसा वर्णन है। तो ये वर्जित बताया गया है। उसके चरण छूना वर्जित बताया गया है। जब वह जाने लगे तो उसके पीछे पीछे चल करके कुछ दूरी तक उसको विदा करने के लिए, छोड़ने के लिए जाएं। इसको भी भगवान नारायण ने गरुड़ को कह करके इस बात के लिए वर्जित बताया गया। आशीर्वादम, आपके कोई पाम छूता है आप आशीर्वाद नहीं दे सकते। वैसे तो इन दिनों में पाम छुपाइए मत। आशीर्वादम देव पूजाम, देवताओं की पूजा नहीं कर सकते। आने वाले व्यक्ति को देख करके खड़े होकर के उसका अभिनंदन नहीं कर सकते, वर्णन है। और पर्यंके शयनम, उनको बैठने के लिए या सोने के लिए चारपाई बिस्तर नहीं दे सकते। और सबसे बड़ी बात यह है कि जब कोई बैठने के लिए आता है, स्पर्श ना, थोड़ा दूर होकर के बैठिए, सट करके मत बैठिए। इसमें एक दूसरे को बिल्कुल छुआ नहीं जाता। कुरियान मृत सूतक, मृत्यु सूचक में इन सभी बातों का बहुत ज्यादा ध्यान रखना चाहिए। और भी संध्याम मृत सूतक में और भी कुछ चीजों का ध्यान दिया जाता है, जैसे देवताओं के मंदिर में आप दिया नहीं जला सकते। जिस व्यक्ति ने प्राण छोड़े हैं, जहां जिस जगह से अर्थी को लिया गया था उस जगह पर तेरह दिन के लिए, यानी बारह रात्रि, तेरह दिन में बारह रात हो जाती है, उस जगह पर संध्या को सरसों के तेल का दिया जलाया जाता है। देवताओं की घर में आरती होती नहीं है, उनकी पूजा होती नहीं है, इस बात का ध्यान रखें। जप नहीं किया जाता, हवन यज्ञ नहीं किया जाता, धार्मिक ग्रंथ नहीं पढ़े जाते, सिर्फ एक गरुड़ पुराण को छोड़ के। गरुड़ पुराण को वरदान मिला है कि सूतक पातक में, मृत्यु सूतक में उसका स्वाध्याय कर सकते हैं। जैसे रोज आप पूजा करते हैं, उसके बाद में पितरों का तर्पण करते हो, तो इन दिनों में मृत्यु सूचक में पूजा ही नहीं कर सकते, तो पितृ तर्पण का तो कोई सवाल ही नहीं उठता। ब्राह्मण भोजन, जैसे आप एकादशी का व्रत करते हैं और द्वादशी को आप ब्राह्मण को भोजन के लिए बुलाते हैं, तो इन दिनों में यदि किसी की मृत्यु हुई और बीच में एकादशी पड़ती है, तो आप द्वादशी को यानी किसी भी अवसर पर उस ब्राह्मण को आप भोजन नहीं करा सकते। और व्रत आदि भी इसमें नहीं होता। आप पहले से व्रत कर रहे हैं तो अन्न मत खाइए, लेकिन इसमें देवताओं की पूजा बिल्कुल भी नहीं होती। इसमें यह वर्णन किया है। यदि इस नियम को तोड़ा है तो भगवान नारायण गरुड़ देव को क्या कहते हैं? नित्यम नैमित्तकम कार्यम सूतके या समाचरित तस्य नित्यादिकम पूर्वम कृतम कर्मम विनिश्यति। जो मनुष्य मृत्यु सूतक में नित्य नैमित्तिक कर्म करता है उसके पहले के किए हुए सभी शुभ कर्म नष्ट हो जाते हैं। इसलिए इस सूतक में पूजा पाठ, जो जो मैंने ये बातें बताई हैं उनसे थोड़ा बच करके वैसे ही मानसिक जप कीजिए, मानसिक बंधन कीजिए, मानसिक स्मरण कीजिएगा, देवी देवताओं को न छुएं बिल्कुल भी, इन मर्यादाओं का पालन करें। तो इस ग्रंथ के माध्यम से, गरुड़ पुराण के माध्यम से आप सबके पास में बात पहुंचानी थी। इस समय श्राद्ध पक्ष चल रहा है, पितृ पक्ष चल रहा है। इस समय मैं श्री गया जी में हूँ, फल्गु माता के नदी के किनारे कार्यक्रम चल रहा है और मैं भगवान से मंगलमय शुभकामनाएं करता हूँ, चाहत करता हूँ कि आपके सबके पूर्वज अति प्रसन्न हों, बहुत ज़्यादा प्रसन्न हों, आप सबकी तरक्की हो, भगवान के चरणों में मेरी प्रार्थना है। तो मृत्यु सूतक में इन बातों का ध्यान रखें। कल हम आपके सामने कुछ श्राद्ध को लेकर के कुछ वीडियो डालने वाले हैं। तुलसी तपोवन यूट्यूब चैनल को ऐसे ही देखते रहिएगा और वीडियो यदि अच्छी लगी है तो इसको आगे भेजना न भूलें। इस वीडियो में काफी जानकारियां मिली हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। वीडियो को लाइक और उसको शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।